नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 दिशंबर 1 और 2 जनवरी के आपके राशी महाराशी फल के बारे में 200 यह शालके आखरी दिन और साल दोयर 22 का शुरुआती दो दिने आप शबी के लिए केश दोंगे इन शबी यह शबी गरों केश होंगी क्या क्या यूग बनेगी और इन शबी केश्र आपकी राशी पर क्या होगा गिन-गिन चीजाँ को लेकर याश्महे आपको साउधर देना होगा और आघर कॉन कॉन शुन्हे कारी आपके लिए बाकिशा लोंगे दोस्तों याश्महे आपका लबदाइब के शरहीगा सुवास के सारे इकाक क्रिट के शरहीगा दोस्तों इन तींद्रों में आपका पारे रिग जिवन के श्रहेगा पारतिय सिती और धन को लेकर सितियां के से उत्यदोंगे इन शबी के महत्तपूं जान करेंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ईमिशना करें और सुरुष लेकर अंतर तक जरूर देखें दोस्तों वीडियो के अंतर में बहुत अच्छे उपा है जुरी आप करके इन दुरों को और भी ज़्यादा लाबकारी बना पाएंगे उससे पहले दोस्तों दिया आप चनल पर नहीं है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथे बैल आइकन को प्रेश करके औल पर श्टिट कर दें तो ऐए दोस्तों बात करते हैं जाने थे पहले गरहां किस्ति marriage के बारे में 2175 की बात करें तो दोस्तों ऐन दिन शुक्रवार कर दिन होगा किश्मर्श की 283 रहेगी और इनराधा नामका इसह नचत रहेगा वह दोस्वन नाम का शूबयोग आर गंडम्ड माघ रहने वाले हैं रावयर कल के दोस्तों चुबां के 11 बच्कर 10 मुथे लेकर दोपर बारइब बच्कर 59 रहेगा दोसों ध्यान रहे हैं आप यह कोई lub शुब और महत्पून कारें को भूल शे भी ना करें और दोस्तों चनर माहें दिन ब्रिश्ची राश्य पर संजार करेंगे दोस्तों एक जनवरी की बात करें तो दोस्तों इस दिन शनीवार का दिन होगा कि श्मपच की तुरदसी तिथी से नई शाल की शुरुआत हो रही है और दोस्तों इस दिन जो योग है वो गंड़ नाम की उपरांती ब्रिदी नामक शुब योग बन रहे हैं जैंद दोस्तों इस दिन जिश्णा नच्छतर भी रहेगा राव दोस्तों इन दिनों में आप जिवन के राष्यों का पता लगाने के लिए शमानी से अधिक एक्चुग हैं दोस्तों यह एक विसेश रूप से आत्मिर्भरता का श्मय होगा दोस्तों जिसके दोरन आपको अपनी व्यक्तिगत ताकत और परतिभा को सही ढंग से उजागर करने का मौका मिलेगा दोस्तों इन दिनों में आपको अपने जुनून को ज दियान दें जिन्हें टाला नहीं जा सकता उन्हें अध्यात्मिक मारगों से जुड़ने के लिए शमय निकाले जो आपको जो सक्षम बनाते हैं दोस्तों यह प्रकृति में बीदाये गया शमय उस आंत्रिक शांति को फिर से अस्थापित करने में उप्योगी होगा जिसके में अगर आप पूरे विस्ताष के साथ इसका स्वामना करते हैं तो दोस्तों आपको जीत मिल सकती है나라 कुछ मामलों में यह एशा हो सकता है कि आपको थोड़ा गुसा या पिर नराज की जाहिर करने पर सकती है लेकिन दोस्तों इस तरह के जो वहवार हैं आप जो है इस तरह दोनों परिस्तियों में भी जय पा सकते हैं दोस्तों ये जो आपका दिन होगा अध्यात में उनत्ती के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों यश्व में आपकी करेर को लिकर बात करें तो दोस्तों यह जो आपके लिए शमय होंगे इन दुनों में आपके करेर के मामले में आप अपने वाक चातूरी से अपने बिगड़े कामों को पूरा कर सकते अपने वानी के जलते आप यश्व में अपने काम को पूरा क से आपके नम्र और कुशल ववेवार से आपको इंदरों में लाब होुगा शाथी दोस्तों यerson अगर आप की लवलाइफ उसकर बात करें तो दोस्तों यह स्मय प्यारे की रहस्यों की खोज करने की आपकी एक्षाब बढ़ सकती है और इसमें आप अपने आपको शमाने स्याधिक प्रहौशाली महसुस करेंगे इन दुनों में आपके लिए जो समय होंगे जिवन साथी के साथ आपका रिस्ता और प्रगाड होगा जो लोग किशी नए रिस्ते में हैं वे साथी के आत धनी रखनी चाहिए दोस्तों वहीं यसमें यदि आप नसीली चीज का स्यवन करते हैं तो उसे छोड़ दें क्योंकि दोस्तों आगे चल कर आपको इसका बड़ा नुक्षान उठाना पड़ सकता है दोस्तों यसमें आपका भागेशाली रंग रहेगा कुलाबी और भागे इसलिए उन पर काम का अधिक दवाब नौ पड़े या देखने का भी काम आप ही का होगा शाधी दोस्तों यसमें आपकी वित्य सिती यानि धन को लेकर बात करें दोस्तों यसमें आप महसूस कर सकते हैं कि जहाँ पर आप अभी हैं वहाँ से अपने करियर को आगे ले जान करते हैं इस तरह दोस्तों धीरे-धीरे लेकिन लगातार आप अपनी दोय दक्षता बनाए पाएंगे शाधी दोस्तों यह पारवरे जीवन की बात करें तो दोस्तों यसमें गिनेश जी को लगता है कि व्यक्तिगत और पेश्यवर जीवन को संतुलिद करने के लिए आपक पीर के शाथ एक नया जोए गंत हुआ तलाशने के मूड़ वही दोस्तों इन दोनों में अगर आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो दोस्तों इन दोनों में कारवाही करने के बजाए जो आपको रिसरच करने की पिछे को शमी लगाना चाहिए आपको मार्केट में का रहश है दोस्तों गिनेश जी कहते हैं कि चीजों पर अत्यदिक तर्क लागू नौ करें बस शांत रहें और आराम करें यदि आप उपिस से छुटी नहीं ले सकते हैं तो अपिस से थोड़ा जल्दी निकलने का प्रयाश करें वही दोस्तों इन दोनों में आपका तेज दृत में जो है आपका निखार आएगा और दिमाग यस्मि आपका विकसित होगा शाथी दूस्तों इन दोनों में आपका बचाये धन आपके काम आशकते हैं इसके साथ ही दुक भी आपके जीवन साथी की लटवाही शंबनों में दूर ही बढ़ा सकती है साथ में अपना किम्ती समय बिताए और मिठी आदों को फिर से ताजा करें ताकि पुराने दिनों के फिर से वापस लाया जा सके दोस्तों इन दिनों में लंबे वक्त से चले आ रहे जगडे को आप सूल्जा ले क्योंकि हो शक्ता है कि कल बहुत देर हो जाए नई साइधारी करने के लिए जो दिन है फल्दाई रहेगा वही दोस्तों इन दिनों में आपको खाली वक्त का सदीविपयों करना चाहिए उन कामों को पूरा करने की आप कोशिश करेंगे जो बीते दिनों में आप पूरे नहीं कर पाए थे शाथी दोस्तों इसमी आप बैवाई की जीवन में कुछ नीजिता का महसूस कर सकते हैं दोस्तों इसमी आप ध्यान, योग, मेडिटेशन करने से आपका पारिवरिक जीवन जो है अच्छा रहेगा दोस्तों इसमी आपको कौन से उपाएं को करना चाहिए दोस्तों आपको बता दे यशमी घर में चांदी का ठोस हाथी रखे और दोस्तों इसाख करने से आपके घर के लोगों को धनलाब होगा और आपके परिवार में शुक और समर्दी यशमी समर्धी का आईश में वास होगा तो दोस्तों इनों पाएं को जरूर करें ये आपके लिए भागी शली होगे और आपके भाईश के लिए बहतर होगे तो दोस्तों और एशी अधिक जानकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाती बेल आइकन को पिरिश कर दे और दोस्तों वीडियो को अधिक सेधी लाइक करें शेयर करें धन्यवाद